विधानसभा चुनावों के नतीजे अब घोषित हो गए। हरियाणा, जम्मू कश्मीर में फैसला आ गया। हरियाणा में BJP की जीत और जम्मू कश्मीर में एनसी गठबंधन की, यानी कि Congress और नेशनल कॉन्फ्रेंस की ये संयुक्त जीत हुई है। लेकिन इस बीच एक लिस्ट आई है जो कि एक हफ्ते का ये लिस्ट है, ये आंकड़ा है। 28 सितंबर से 4 अक्टूबर के बीच, यानी एक हफ्ते का यह आंकड़ा सामने आया है। databeing ने जारी किया है सोशल मीडिया का ये Report कार्ड, जिसमें कि पार्टी लीडर्स के YouTube चैनल्स को एक हफ्ते में कितने लोगों ने देखा है और कितने व्यूज शेयर मिले हैं उन तमाम पार्टी के YouTube चैनल को या फिर लीडर के YouTube चैनल को, वो हम आपको इस Report में बताने जा रहे हैं। हालांकि इस Report में इसकी शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं, जो आंकड़े सामने हैं इसमें एक बार फिर विपक्ष ने बाजी मारी है। विपक्ष ने ऐसे बाजी मारी, हम इसलिए भी कह रहे हैं क्योंकि अगर आप देखेंगे तो शुरुआत के चार नामों में विपक्ष का ही चैनल है। पहला इंडियन नेशनल Congress यानी आईएनसी, दूसरा आम आदमी पार्टी, तीसरा इंडियन यूथ Congress, चौथा आपका Rahul Gandhi, यानी तीन नंबर पर राहुल, माफ कीजिएगा, और चौथे नंबर पर इंडियन यूथ Congress. फिर पांचवें नंबर पर narendramodi का YouTube चैनल आता है। तो आखिर हरियाणा में BJP की जीत तो हुई, लेकिन YouTube पे यानी कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, YouTube चैनल पे आखिर विपक्ष ने कैसे बाजी मारी, इसके बारे में हम आपसे डिस्कस करेंगे। तो आपको बता दें, पॉलिटिकल पार्टीज और लीडर्स का ये YouTube चैनल है, टॉप 10 यहां पर नाम है, जिसको वीकली स्टेट यानी जो हफ्ते का, सप्ताह का जो आंकड़ा सामने आया है उसमें किसने बाजी मारी, तो पहला नंबर आता है एनसी का, यानी Indian National Congress. Indian National Congress को 28 सितंबर से 4 अक्टूबर के बीच में करीबन 19.6 मिलियन व्यूज मिले, 19.6 मिलियन व्यूज। और व्यूज शेयर पे अगर नजर डालें तो 38% व्यूज शेयर बढ़ा है आईएनसी का। दूसरे नंबर पर एक और विपक्षी दल आम आदमी पार्टी, केजरीवाल की यह पार्टी है। केजरीवाल की पार्टी को एक हफ्ते में यानी 28 सितंबर से 4 अक्टूबर के बीच में 11.7 मिलियन व्यूज मिले हैं। दूसरे नंबर पर है रनर अप आम आदमी पार्टी का YouTube चैनल, व्यूज शेयर की बात करें तो 23 यानी 23%। तीसरे नंबर पर leader of opposition LOP Rahul Gandhi. Rahul Gandhi के YouTube चैनल को 6.2 मिलियन व्यूज मिले हैं और पिछले एक हफ्ते में 12% व्यूज शेयर बढ़ा है Rahul Gandhi के YouTube चैनल का। चौथे नंबर पर एक और विपक्षी दल Indian youth Congress. Indian youth Congress को पिछले एक हफ्ते में करीबन 6 मिलियन लोगों ने देखा, वीडियोस को पसंद किया और व्यूज शेयर की बात करें तो 12% Rahul Gandhi के साथ ही इंडियन यूथ Congress का भी है। पांचवें नंबर पर देश के प्रधानमंत्री narendramodi का YouTube चैनल है। narendramodi के YouTube चैनल को 28 सितंबर से 4 अक्टूबर यानी इस वीकली स्टेट में सिर्फ 5.8 मिलियन व्यूज मिले, 5.8 मिलियन व्यूज। व्यू शेयर की बात करें तो 11% व्यू शेयर बढ़ा, यानी 1% कम Rahul Gandhi और इंडियन यूथ Congress के व्यू शेयर से। छठे नंबर पर अन्नामलाई फॉर थमराई है। ये YouTube चैनल जो है उसके व्यूज जो है वो 0.8 मिलियन व्यूज है।
पिछले एक हफ्ते में और दो फीसदी ही व्यूज शेयर है। सातवें नंबर पर आता है एक और विपक्षी दल आम आदमी पार्टी पंजाब का YouTube चैनल। इस YouTube चैनल को पिछले एक हफ्ते में करीबन 0.4 मिलियन व्यूज मिले हैं और दो एक परसेंट व्यू शेयर जो है ये आम आदमी पंजाब का जो YouTube चैनल है उसका बढ़ा है। आठवें नंबर पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का YouTube चैनल आता है। योगी आदित्यनाथ के YouTube चैनल को 0.3 मिलियन लोगों ने ही देखा है, व्यू शेयर एक फीसदी। इसके बाद नौवें नंबर पर ruling party Bharatiya Janata party BJP को उनतीस अट्ठाईस सितंबर से 4 अक्टूबर के बीच में एक हफ्ते में सिर्फ और सिर्फ 0.3 मिलियन व्यूज मिले, सिर्फ। अब आप देखिए, एक तरफ इंडियन नेशनल Congress नंबर 1 पे था, 19.6 मिलियन लोगों ने देखा है, तो वहीं BJP को सिर्फ 0.3 मिलियन व्यूज। व्यू शेयर की बात करें तो एक फीसदी। और दसवें नंबर पर आता है आम आदमी पार्टी दिल्ली का YouTube चैनल। इस YouTube चैनल को पिछले एक हफ्ते में 0.3 मिलियन व्यूज मिले हैं और एक परसेंट व्यू शेयर इसका भी बढ़ा है। तो टोटल अगर इन दसों YouTube चैनल्स को मिला दें तो जो मिलियन व्यूज है वो करीबन पिछले एक हफ्ते में YouTube पर 51.5 मिलियन व्यूज गए हैं। और व्यू शेयर की बात करें तो सौ फीसदी व्यू शेयर हो जाता है। लेकिन अब यहां पर जो हमने आपको आंकड़े बताए, इस आंकड़े से कहीं ना कहीं एक बार फिर इस बात को बल मिल रहा है और जोर मिल रहा है कि जो विपक्षी दल का YouTube चैनल है और जो विपक्षी दल के नेताओं का YouTube चैनल है उसे लोग ज्यादा देख रहे हैं इन कंपैरिजन टू सत्ता पक्ष के YouTube चैनल से, क्योंकि पहले नंबर पर ही आईएनसी है, दूसरे नंबर पर आम आदमी पार्टी है, तीसरे नंबर पर Rahul Gandhi का YouTube चैनल है। लोग नरेंद्र मोदी से ज्यादा पिछले एक हफ्ते में Rahul Gandhi के YouTube चैनल्स को देख चुके हैं, यानी कि 6.2 मिलियन Rahul Gandhi के व्यूज हैं पिछले एक हफ्ते में और नरेंद्र मोदी के महज 5.8। तो आपको कैसा लगता है इस रिपोर्ट पर, आपका क्या ओपिनियन है, क्या कहना है, कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.